सो गाइज अगर आपके फ़ोन का hotspot किसी दूसरे फ़ोन में connect nahi ho raha hai, यानी कि आप अपने फ़ोन में hotspot ऑन करते हैं एंड सामने वाले फ़ोन में वाईफाई को ऑन करते हैं, फिर जब आप अपना hotspot उसमें connect कर रहे होते हैं तो आपका hotspot connect नहीं होता है, यानी कि आपके फ़ोन का hotspot अदर phone में connect नहीं हो रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो, चलिए हम आपको बताते हैं। बट उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। So let's get started. So guys देखो, इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है एंड जहाँ से आप hotspot ऑन करते हो यहाँ पे आपको आना है एंड hotspot पे ऐसे दबाए रखना है। जैसे आप दबाए रखोगे आपके सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे सेटअप पोर्टेबल hotspot ये ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे अपने hotspot का नेम एंड पासवर्ड ये दोनों चीज़ चेंज करेंगे। तो यहाँ पे आप अपना नेम डाल सकते हो या कुछ भी डाल दो। तो चलो मैं पासवर्ड भी चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमने अपने hotspot का नेम एंड पासवर्ड चेंज करा एंड उसके बाद में यहाँ पे दोस्तों आपको कुछ सेटिंग चेक करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको मिल जाता है सेलेक्ट एपी बैंड्स। यहाँ पे आपके में 2.4 वाला सेलेक्ट होना चाहिए। अगर 5 सेलेक्ट होता है तो इसको हटा के 2.4 ही रखना है, बिकॉज कई फ़ोन होते हैं, हो सकता है वो ऐसा फ़ोन हो जिसमें वहाँ पे 5 वाला सपोर्ट ना करे, है ना। तो जस्ट आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपके में 2.4 वाला सेलेक्ट होना चाहिए। उसके बाद में hide its S S I D ये आपके में ऑफ होना चाहिए। तो मेरे में पहले से बंद है, तो जस्ट आपको ये चेक करना है। उसके बाद में आपको सही पे क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे बैक चले आना है, है ना। तो बैक आओगे फिर दोस्तों अब आप यहाँ पे चेक करो तो आपका hotspot dusre phone mein connect होना चाहिए एंड इस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन अगर आप ये करते हो और फिर भी आपके फ़ोन का hotspot dusre phone mein connect नहीं होता है तो चलो मैं आपको दूसरा सेटिंग बता देता हूँ। तो फिर आप क्या करना, सेटिंग को ओपन करके यहाँ पे आपको ऊपर सर्च पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे सिंपल आपको सर्च कर लेना है रीसेट। गाइस जैसे आप रीसेट सर्च करोगे ना तो आपको यहाँ पे ऊपर ही reset WiFi mobile networks and Bluetooth ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, आप इसी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप नीचे रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे इससे आपके फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा, सिर्फ यहाँ पे नेटवर्क सेटिंग रीसेट होंगी, जो कि अगर वहाँ से प्रॉब्लम होगा तो सॉल्व हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे सिंपल आप रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करो एंड यहाँ पे आपके स्क्रीन का जो भी लॉक है वो डाल दो। फिर आप यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करो, फिर आप यहाँ पे ओके करो। तो आप यहाँ पे देख सकते हो नेटवर्क सेटिंग्स हाई रीसेट। तो बस आप यहाँ पे सिंपल बैक चले आओ एंड अभी गाइस जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो अभी आपके फ़ोन का जो hotspot है वो टोटली पूरा रीसेट हो जाएगा। तो यहाँ पे hotspot को आप ऑन करो एंड अभी दोस्तों अगर आप चाहो तो अपने मनपसंद का यहाँ पे दोबारा से अपना पासवर्ड वगैरह नेम वगैरह सेट कर सकते हो, बिकॉज आपका hotspot रीसेट हुआ है। तो ये आप कर सकते हो। फिर आप यहाँ पे चले आओ बैक एंड इससे गाइस प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों आपके फ़ोन का जो hotspot है वो दूसरे फ़ोन में connect होगा, राइट। तो गाइज इस तरीके से अगर आपके फ़ोन का hotspot dusre phone mein connect nahi ho raha hai तो आप इस प्रॉब्लम को काफ़ी इजी वे से फिक्स कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करो एंड चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो। चलिए दोस्तों हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।